राहुल गांधी आजकल जिस तरह के बयान लंदन में जाकर दे रहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि वो ब्रिटेन में एक भारत तोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं। उनका जो नया बयान आया है उसमें वो कहते हैं कि भारत की तमाम संवैधानिक संस्थाओं पर आरएसएस का कब्जा हो चुका है और आरएसएस मुस्लिम ब्रदरहुड की तरह है। तो ये जो उन्होंने दो नए बयान दिए हैं, इनसे एक नया विवाद पैदा हो गया है। आज हम इन बयानों को चेक करेंगे, आपको बताएंगे उनका विश्लेषण क्या है, राहुल गांधी वहां जाकर इस तरह की बयानबाजी क्यों कर रहे हैं। साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि उन्होंने कहा कि उन्हें पार्लियामेंट में बोलने नहीं दिया जाता। तो आज हमने पूरा उनका डेटा निकाला है पार्लियामेंट में एक सांसद के तौर पर उनका प्रदर्शन और उनकी अटेंडेंस और उन्होंने इस दौरान कितने सवाल पूछे हैं और कितने भाषण दिए हैं और एक सांसद के तौर पर लोकसभा में उनका अपना प्रदर्शन कैसा है, ये हमने निकाला है, आपको बताएंगे, आप खुद तय कीजिएगा। इसके बाद आप लोगों के लिए होली से ठीक पहले एक बहुत महत्वपूर्ण खबर। आजकल भारत के हर घर में, हर परिवार में सर्दी जुकाम के मरीज हैं या फिर लोग फ्लू से परेशान हैं और ये फ्लू इतना खतरनाक है कि नौबत आईसीयू या ऑक्सीजन की आ जाती है। यानी पहले तो फ्लू में लोग तीन चार दिन में ठीक हो जाते थे, अब ये फ्लू लंबा भी चल रहा है और खतरनाक भी चल रहा है। ये है तो फ्लू, लेकिन कोविड जितना ही खतरनाक है। इसलिए आज इस फ्लू के बारे में आपके लिए जानना, आपके परिवार के लिए जानना बहुत ही आवश्यक है। इस खबर को सबसे ज्यादा ध्यान से आप देखिएगा। ये कोविड नहीं है, लेकिन कोविड जितना ही खतरनाक एक और वायरस है। और आखिर में, क्योंकि होली का समय है, आपने सुना होगा बुरा ना मानो होली है, लेकिन क्या आपने बुरा मानना बंद कर दिया है? क्या अब आप बुरा नहीं मानते? बल्कि आजकल का जो माहौल है उसमें तो सबसे ज्यादा लोग बुरा मान रहे हैं। इसी तरह रंग को दाग में बदलते हुए देर नहीं लगती। अब होली पर कौन सा रंग है और कौन सा दाग है, आज ये समझना जरूरी है। तो होली के दिन आपके लिए एक खास संदेश हम लेकर आए हैं और आपको हम होली पर एक पॉजिटिविटी वाला डिटर्जेंट पाउडर देंगे, जिससे आप अपने आसपास पूरी नकारात्मकता के जो दाग हैं उन्हें आप धो पाएंगे। तो मिलते हैं आज रात को 9 बजे Black And White में Aaj Tak पर।